पांचो पांडव भाईयों की पत्नी द्रोपती के वारे में तो आप सभी जानते ही हैं। द्रोपती की उत्पत्ती राजा द्रुपत के हवन कुंड से उस समय हुई थी जब वह अपने दुस्मन द्रोणाचारी के वद के लिए पुत्र प्राप्ती के लिए यग्य कर रहे थे। ये स्वयंबर किया था। जिसमें ब्रामन के वेश में आये अर्जुन ने स्वयंबर की सर्थ को पूरा करके द्रोपती को अपनी पत्नी बना लिया था। विच्छा को पांचों में बरावर बरावर बाट दिया करती थी। दोस्तो इसी प्रकार अर्जुन द्रोपती को लेकर अपने घर आये और उन्होंने दरवाजे पर खड़े होकर देवी कुंती से कहा कि देखो मा आज हम लोग आपके लिए क्या लेकर आये हैं। परन्तु घर का काम कर रही कुंती ने उनकी तरफ देखे विना ही यह कह दिया कि पांचों भाई जो भी लेकर आये हो उसका उपहोग करो। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, कुंती सहीत पांचों भाई वड़े ही सत्यवादी थे और अपनी मा के मुह से निकली हर वाद को आधेश की तरह पालन करना अपना धर्म समझते थे। इस कारण अपनी मा के मुँसे निकले इन सब्दों को लेकर पांचो भाई चिंदित हो गए। देवी कुंती ने भी जब द्रोपती को देखा तुवा भी बड़ी बिचलित हो गई थी। उसने यह क्या बोल दिया था तब उसको एहसास हुआ। तब कुंती अपने पुत्र धर्मराज युदिष्ठिर से कहा कि ऐसा कोई रास्ता निकालो जिससे द्रोपती का भी कोई अनर्थ ना हो और मेरे मुँसे निकली बात भी जूठी ना हो। दोस्तों जब किसी से भी इसका कोई रास्ता नहीं निकाला गया तो इस बात से राजा जा सकती है तब महर्शी ब्यास राजा दुरुपद को बताते हैं कि दुरुपदी को उसके पूर्व जनम में भगवान सिव संकर से ऐसा ही वर्दान प्राप्त हुआ था भगवान सिव के उसी वर्दान के कारण यह समस्या उत्पन हुई है और भगवान सिव की बात गलत कैस महर्ची व्यास के समझाने पर राजा द्रुपद अपनी वेटी द्रोपती का पांचो पांडव के साथ विवा करने को राजी हो गये थे। फिर इसी प्रकार अर्जुन, नकुल और सहदेव के साथ द्रोपती का विवा संपन हुआ और इन तीनों के साथ में द्रोपती ने अपना पतनी धर्म निभाया। तब वे यह भी जानते थे कि द्रोपती अपने पतियों के साथ पतनी धर्म कैसे निभा पायेगी। इस कारण उन्होंने द्रोपती को साथ में यह भी वर्दान दिया था कि वह प्रती दिन अश्नान करते ही कन्या भाव को प्राप्त हो जाया करेगी। इसलिए द्रोपती अपने पाँच पतियों को कन्या भाव में ही प्राप्त होई थी। परन्तु संतान प्राप्ती हेतु भगवान स्रीकृष्ण ने यह सुझाव रखा कि प्रती वर्ष द्रोपती एक ही पांडव के साथ अपना समय व्यतीत करेगी। और जिस समय द्रोपती अपने कच में किसी एक पांडव के साथ अपना समय व्यतीत कर रही होगी।